नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Know Exhort में। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाया हूं जिसके अंदर आप आज के डे टू डे लाइफ में सभी whatsapp को यूज़ करते हैं तो उसके कुछ ऐसे फीचर्स और टिप्स जो हमारे डिवाइस में अवेलेबल होते हुए भी हम यूज़ नहीं करते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज़, आज का जो पहला टिप और जो फीचर whatsapp ने ऐड किया है वो WhatsApp payment, UPI payment अब स्टार्ट हो चुका है। तो कैसे करना है, लेट्स डू. सबसे पहले आपको अपने सेटिंग्स में जाना है whatsapp की, उसके बाद पेमेंट्स पर क्लिक करना है। पेमेंट्स क्लिक करने के बाद आपको add a new UPI account पर क्लिक करना है और एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और जो भी आपका पर्टिकुलर बैंक है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। अ, मेरा जैसे यहाँ पे एच डी एफ सी है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको वेरीफाई वाया एस एम एस पे क्लिक करना है। तो एक, अ, आपके फ़ोन पे जस्ट एक वेरिफिकेशन आएगा और वो ऑटोमेटिकली आपका रजिस्टर्ड हो जाएगा यूपीआई। तो ये लीजिए, मुझे मैसेज आ चुका है, ये मेरा सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो चुका है यूपीआई whatsapp के थ्रू। तो आप अब इसमें आगे चेक करते हैं। ये देखिए मेरा अकाउंट यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो गया है। आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है और आपका जैसे ही ये होगा तो ये देखिए आपका पेमेंट, अब आप पेमेंट कर सकते हैं यूपीआई। चलिए अब हम जान लेते हैं अपने टिप नंबर टू, जिसके अंदर आप कैसे अपने whatsapp का बैकग्राउंड किसी पर्टिकुलर, अ, चैट या ग्रुप का चेंज कर सकते हैं। आपको सबसे पहले आपका कोई पर्सनल चैट या ग्रुप ओपन करना है। उसके बाद आपको वॉलपेपर्स एंड साउंड पे क्लिक करना है। वहाँ से आपको एक न्यू वॉलपेपर चूज़ करना है। यहाँ हमारे को तीन ऑप्शन मिलेंगे, ब्राइट, जिसके अंदर आप मल्टी ब्राइट कलर के वॉलपेपर्स चेक कर सकते हैं। आपको डार्क मोड के भी वॉलपेपर्स आपको अगर पसंद है तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड थर्ड, अगर किसी को सॉलिड सिंपल पसंद है तो आप सॉलिड कलर भी चूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पे एक ब्राइट कलर का वॉलपेपर चूज़ कर लेते हैं। सो लेट्स एन एग्जांपल, हम, अ, इस बर्ड को, वाइट कलर की बर्ड्स को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ सेट पे आपको क्लिक करना है, दैट्स इट. और बैक करके आप इसको पर्टिकुलर किसी चैट या उसके लिए सेलेक्ट कर सकते हैं। टिप नंबर थ्री, अगर आप कभी भी किसी का मैसेज आपको रिसीव होता है और आप चाहते हैं कि सामने वाले पर्सन को पता ना चले कि आपने वो मैसेज रीड किया है या नहीं, तो उसके लिए आपको फ-, ये स्टेप्स फॉलो करने हैं। गाइस, आपको सबसे पहले अपने सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद अकाउंट्स पे क्लिक करना है। अकाउंट्स में प्राइवेसी, प्राइवेसी पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा लास्ट सीन। सो आपको इसको ओपन करके एवरीबडी की जगह नोबडी पे क्लिक कर देना है, ताकि आपका कोई भी मैसेज आप रीड करते हैं बट सामने वाले पर्सन को वो अनरीड ही शो होगा।
चलिए चलते हैं अपनी चौथी टिप के बाद। गाइज, आपने काफ़ी बार देखा होगा कि कुछ ग्रुप्स ऐसे होते हैं जिसमें ओनली एडमिन्स को राइट होता है कि वो उसमें कोई भी कंटेंट या कुछ पेस्ट कर सकें। साथ ही साथ कोई ग्रुप्स ऐसे होते हैं जिसके अंदर आप उसका आइकन चेंज नहीं कर सकते और उसके अंदर कोई भी एडिट उसके नेम को नहीं कर सकते। तो वो कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। Let's do it. Guys, आपको पहले किसी भी ग्रुप को ओपन करना है, उसमें स्क्रॉल डाउन करके आपको ग्रुप सेटिंग्स पर क्लिक करना है। उसमें सेंड मैसेज में आप चाहते हैं कि आप ओनली एडमिन मैसेज करें या सभी जितने भी ग्रुप मेंबर्स हैं वो, तो आप पर्टिकुलरली सेलेक्ट कर सकते हैं। सेकंड, आप अपने ग्रुप की इंफॉर्मेशन अगर एडिट करना चाहते हैं कि ओनली आप ही के पास राइट्स हों कि आप ग्रुप के जो भी लोगो एंड उसका यूज़र नेम जो है आप ही चेंज करें, तो आप दोनों सेलेक्ट कर सकते हो। टिप नंबर फाइव, अगर आप अपना स्टेटस जो आप स्टेटस लगाते हो whatsapp पे वो किसी स्पेसिफिक पर्सन या कुछ अपने गिने चुने आदमियों को दिखाना चाहते हैं या किसी पर्सन को दिखाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं, लेट्स डू इट. आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद अकाउंट्स में, उसके बाद प्राइवेसी में। प्राइवेसी में आपको स्टेटस पे क्लिक करना है। स्टेटस में आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, माय कॉन्टैक्ट्स, और उसमें सेकंड ऑप्शन मिलेगा माय कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, मतलब कुछ आदमियों को छोड़ के सब कॉन्टैक्ट्स को आप भेजना चाहते हैं या ओनली आप किसी पर्टिकुलर को सेंड करना चाहते हैं। टिप नंबर सिक्स, पहले क्या होता था whatsapp में, अगर आप किसी पर्टिकुलर पर्सन को या किसी ग्रुप के नोटिफिकेशंस को म्यूट करना चाहते थे तो वो पर्टिकुलर कुछ टाइम के लिए होती थी, बट अब whatsapp ने एक नया फीचर ऐड कर दिया है जिसके तहत आप अपने किसी पर्टिकुलर चैट या ग्रुप के नोटिफिकेशंस को परमानेंट म्यूट कर सकते हैं। तो लेट्स डू. आपको सबसे पहले ग्रुप या चैट को ओपन करना है, उसके बाद म्यूट ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे, एट आवर्स, वन वीक और ऑलवेज। तो आप ऑलवेज पे क्लिक कर दीजिए तो आपके परमानेंटली आपके नोटिफिकेशन पर्टिकुलर ग्रुप के ऑफ। टिप नंबर सेवन, whatsapp ने एक न्यू फीचर ऐड किया है। ये पहले भी था कि आप किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं या उसको, उसमें बीच में अंडरलाइन कर सकते हैं या उसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा आप कैसे उसे चेंज कर सकते हैं। सो गाइस, आपको सबसे पहले किसी चैट को ओपन करना है, उसमें अपना टेक्स्ट टाइप करना है। टाइप करने के बाद उस पर टेक्स्ट पे डबल क्लिक करेंगे तो बी आई यू आपको लिखा होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिलेंगे, बोल्ड, इटैलिक। सो सबसे पहले हम बोल्ड पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप बोल्ड पे क्लिक करेंगे, आप जितने भी टेक्स्ट हैं आपको उनको सेम प्रोसेस फॉलो करना है। तो देखिए आपको यहाँ पे एक स्टार, फिर आपका टेक्स्ट, फिर स्टार। आप ये मैनुअली भी कर सकते हैं। सेकंड, आप दोबारा टेक्स्ट लिखिए, टेक्स्ट लिखने के बाद आपको इसमें इस बार बी आई यू पे जाना है एंड उसके बाद आपको इटैलिक पे क्लिक करना है, तो आपको इटैलिक जो है आपका फॉन्ट इटैलिक हो जाएगा। सेम प्रोसेस आप, अ, अगर आप चाहते हैं कि आपके वर्ड को आप अंडरलाइन करें तो आपको, अ, स्ट्राइक थ्रू पे क्लिक कर देना है, तो आपका जो, जो भी टेक्स्ट है वो सेंटर से, अ, एक लाइन खिंच जाएगी, तो आपका टेक्स्ट जो है आपको थोड़ा यूनिक लगेगा अगर आप किसी को भेजना चाहते हैं। थर्ड आपको मैं, अ, फोर्थ जो है आपको बताना चाहूँगा मोनो स्पेस। इसमें आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉन्ट है वो चेंज हो जाएगा। आप, आपको कोई इसमें एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप देख लीजिए ये चारों आप, अ, ऐसे चेंज कर सकते हैं। आज की वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आप चाहते हैं और भी बेहतर टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।